MP Congress इन दिनों लगतार अपनी मौझूदगी दर्शानी के लिए प्रियोग करती नजर आ रही है लेकिन एक पोस्टर के चलते है MP Congress BJP के निशाने पर है क्या है मामला देखी ये रिपोर्ट गौर्ट से देखिए PCC कार्याले के बाहर लगा पोस्टर पोस्टर में जनता को याद दिलाने और कॉंग्रेस के कसीदे गर्णे को लेकर फेहरिस तैयार की गई है एक नहीं, दो नहीं, कई काम गिनाए गए है लेकिन इस पोस्टर की खासियत ये लिस्ट नहीं जरा नजरे उठा के देखिए पोस्टर में नजर आ रहे हैं कमलना लेकिन उनकी छवी बदली हुई है पाजी के कप्तान को श्री कृष्ण के रूप में दिखाया गया है लोगों की भावना है स्वदेश शर्मा उनका पोस्टर है और जिस तरह से ने सरकार बनी 15 साल के बाद जो रहत कमलना जी ने दी हाला की पोस्टर में पार्टी अध्यक्ष सोनिया गांधी से लेकर प्रियंका और राहुल के साथ तमाम नेता नजर आ रहे है लेकिन जो ध्यान खीच रहा है वो है कमलनात की कृष्ण की छवी पिक्चर का सामने आना था तो पॉलिटिक्स का गर्माना ते था कॉंग्रेस के इस एक्षन पर बीजेपी का रियेक्षन आया तो फिर दाव भाजपा चल गई प्रदेश के ग्रे मंत्री जोक्टर नरुत्तम मिश्वा ने कहा कॉंग्रेस धर्म का माखौल उड़ा रही है तो वहीं मंत्री विश्वास सारंग ने भी कॉंग्रेस को आड़े हाथों लिया प्रदेश का माखौल उड़ाने का पूरी की पूरी कांग्रेस ने ऐसा लग रहा है कि मन बना लिया है कभी सौनिया जी को दुरगा के रूप में प्रस्तुत कर देते हैं कभी कोड के उपर जने उडाल के राहुल बाबा आ जाते हैं अब ये कमल्लाजी का कर दिया है ये हर दिन ऐसा काम करते हैं जिससे मूल राष्टवादियों की भावना आहत हो मूल हिंदू धर्म की आनिराईयों की भावना आहत हो इसलिए ये महान भारत को बदनाम भारत कहते हैं इससे ज़्यादा दूशित मान सकता और क्या हो सकती है एक पाइटी का कारी करता यदि इस तरह के कोस्टर लगाकर भगवान का मजाक उड़ा रहा है तो ये निशित रूप से हिंदू धर्म का अपमान है कॉंग्रेस लगातार बहु संख्यक समाज और हिंदू धर्म का अपमान करती आई है फिल्हाल बीजपी पर कॉंग्रेस हमला वर है लेकिन देखना होगा कि MP की सियासत में कृष्ण चवीवाले कमलनाथ अपनी पार्टी के साथी बन क्या उसे ये रण जिता पाएंगे या नहीं न्यूस्डेक्स आई एंडी 24